दिल्ली की पूर्व मुखमंति शीला दीक्षित का 81 वर्स की उम्र में नीधन काफी दिनों से चल रही थी बीमार लाजी टंडन बने मदब्रदेश के नए राजपाल आलंदी बेन पटेल होंगी उत्तर प्रदेश की राजपाल 26 घंटों से धरने पर बैटी प्रियंका गांजी वाटा का धरना ख़त्म सोन भद्र नहीं जा सकी पूरित परिवाल मिलने पहुचे अस्तामा और बिहार में बाहर से बिगड़े हालाद बाहर से मरने वालों की संख्या हुई 149 ब्रमो पुत्र समेट कई नदिया उफान पर और पतिकों निर्दोस पता मीडिया पर विप्री विधायक कर्रामा भाई नार्पो टेस्ट और सीब्याई की जांच की मांग की नमस्कार मैं हूँ सत्यम शर्मा आप देखने हैं दखल नूज अब ख़बरे विस्तार से दिल्ली की पूर्व मुखमंती और गांधी परिवार की सबसे करीबी कॉंग्रेस ने त्री शीला दिक्षित का निधन हो गया शीला दिक्षित 21 वर्ष की थी बीते काफी दिनों से बीमार चल रही थी आज सुबह ही दिल्ली के एसकार्ट होस्पिटल में उन्हें उल्टी की शिकायत के बाद भरती करवाया गया था शीला दिक्षित दिल्ली कॉंग्रेस की अध्यक्ष थी उन्होंने हाल ही में लोगसभा चुनाव 2019 में उत्तर पूर्वी दिल्ली से मरुष्टिवारी के खिलाफ चुनाव लड़ा था शीला दिक्षित तीन बार दिल्ली की मुख मंत्री रही है शीला दिक्षित के निधन परदेश के प्रधान मंत्री नरेन मोदी वा राहूल गांधी सहित कई हस्तियों ने ट्विट कर शद्धांजली अर्पित के साथ ही कॉंग्रेस को बड़ी च्छती बताया लाल जी टंडन को मद्ध प्रदेश का नया राजपाल बना दिया गया है और मद्ध प्रदेश की मौझूदा राजपाल आनंदी बिन पटेल उत्तर प्रदेश की नई राजपाल होंगी लाल जी टंडन इससे पहले बिहार के राजपाल थे और पुर प्रधानमंती अटल बिहारी वाजपई के राजनीती से सन्यास लेने के बाद लखनव सीट से चुनाव लड़कर लोग सभा पहुचे थे उत्रप्रदेश के वरिष्ट नेता लाल जी टंडन को मद्रप्रदेश का नया राजपाल बनाया गया है प्रदेश की मौझूदा राजपाल अनंदी बेन पटेल को उत्रप्रदेश का राजपाल घोशित कर दिया गया है उर्व प्रधान मंत्री अटल विहारी बाजपई के राजनीती से सन्यास लेने के बाद वो लखनव सीट से 2009 में चुनाव लड़कर लोग सभा पहुचे थे लाल जी टंडन इससे पहले बिहार के राजपाल थे वो उत्तरप्रदेश सरकार में कई बार मंत्री रह चुके हैं टंडन कई बार उत्तरप्रदेश विधान सभा में नेता प्रतिपक्ष की भूमी का भी निभा चुके हैं पधाती नजर आई वहीं दूसी तरफ कॉंग्रेस नेताओं के दल ने राजपाल से मिलकर क्या पंसोपा धरना समाब्द करने के बाद प्रेंका ने कहा कि यूपी में कानून विवस्था ध्वस्त है यूपी सरकार को इसकी जिमेदारी लेनी चाहिए अधिकारियों को सुन भदर के बनवासियों की लड़ाई कॉंग्रेस रड़ेगी भाविश्य में वे नरसंगार के गाह उंभा भी जरूर जाएंगी प्रेंका ने मांग की है कि मृतकों के परिवार को कम से कम सरकार की तरफ से 25-25 लाख रुपे साहता राशी दी जाए जिस जमीन पर बनवासी प क्योंकि इनके साथ अन्याएं मैं कल भी कहा आज भी कह रही हूं जमानत बरने का कोई मतलब नहीं है मैंने कोई अपराद नहीं कि आज तक मुझे इन्होंने बताया भी नहीं है कि कि सेक्शन मुझे इधर डीटेंड के साथ हार्पे कि मिलने आये लोगों को रोके जाने से नाराज प्रेंका जबरदस्ती गेट की तरफ आगे बढ़ने लगी ताकि पीडितों से मिल सके वहीं पुलिस उन्हें रोकने के लिए आगे बढ़ी तो इस पीच हलकी फुलकी धका मुकी हुई और प्रेंका एक बार फिर से धरने पर बैठ गई प्रेंका ने साफ कहा कि 24 ऌहीं हो चुके हैं और मैं तब किहांसे नहीं जाओंगी जब तक मुझे सोन्भदर हिंसा के पीड़ितों से प्रेंका गानधी प्रेंका गाफ किया जिसमें नील मंडलम, अभी रंजन विश्वास और उमा सरेन भी वारानसी एरपोर्ट पहुंचे लेकिन उन्हें एरपोर्ट पर ही हिरासक में ले लिया गया। असम और बिहार में भारी बारिश के चलते बार से मरने वालों की संख्या 149 हो गई है और लगभग एक करोड़ से ज्यादा लोग इस बार से प्रभावित हुए हैं बिहार और असम में बार की इस्थिती शुक्रवार को भी विकट बनी रही दोनों राज्यों में बार के करण मौत का आकड़ा बढ़ गया है अकेले असम में ही शुक्रवाल को ग्यारा मौतों के साथ राज में मरने वालों की संख्या 47 पहुँच गई है प्रदेश के 33 में से 27 जिनों के 48 दिसमलव 8-7 लाग से ज्यादा लोग बार से प्रभावित हैं बार की वज़ा से एक दिशमलव साथ नौल लाग हेक्टर भूमी पर खड़ी पसल बरवाद हो चुकी है गौंडों के लिए मशूर कांजी रंगा नैशनल पार्क वा ओभी तोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का 90 फीसिदी हिस्सा पानी में डूप चुका है ब्रहम पोत्र समेत अन नदियों का जलसतर खत लिए हुए हैं कई लोग राहत वा बचावकार में लापरवाही का भी आरोब लगा रहे हैं वित्यमंत्री हिमंत विश्व शर्मा ने कहा कि शायद प्रशाशन बाड की बिशनता का अंताजा नहीं लगा सका इसलिए कुछ जिलों के राहत शिवरों में कम सामेगरी इस बीच बिहार सरकार ने शुकरवार को बाड़ पीडितों के बैंक खाते में एक से क्यासी करोड रुपे डाले हैं मुखमंत्री नितिश कुमार के एक क्लिक पर तीन लाग ते अधिक पीडित परिवारों के खाते में छे हजार रुपे पहुँच गए अगले 48 घंटे के भीतर यह राशी पीडितों को मिल जाएगी पहले चरण में 3,2,339 परिवारों की पहचान बाड़ पीडित के तौर पर की गई है इसके बाद प्रती परिवार 6,000 की दर से भुक्तान किया गया बस्पा विधायक रमाबाई के पती पर हत्या का आरोप है और वो खुले आम विधान सावा में घूमते नजर आए जब यह खबर मीडिया में चली तो नाराज रमाबाई ने मीडिया के ऊपर ही आरोप लगाने शुरू कर दिये रमाबाई का कहना है कि मीडिया को उनके पती का विधान सावा में आना अच्छा नहीं लगा रमाबाई ने मीडिया से ही हत्या कार्ण में जाज के लिए सायोग करने के साथ ही अपने पती और देवर को निर्दोश बताया उधर ग्रह मंत्री बाला बच्चन भी रमाबाई के पती पर सवाल पर गोल मुल जवाब देते नजर आए हत्या के आरोपी वस्पा की विधायक रमाबाई के पती की विधान सभा में मौझूदगी को लेकर मीडिया द्वारा खबर दिखाये जाने से रमाबाई मीडिया पर ही बिफर पड़ी रमाबाई ने कहा कि उनके पती और देवर निर दोश हैं फुलिस ने उनके लोगों पर जबरन हत्या का आरोप लगाया है रमाबाई ने कहा कि जब मीडिया सीता और राम का पता लगा सकती है तो चार महीने पहले केस का भी पता लगा दे उनके पती को निर्दू उश्श साबित करने में मीडिया उनका साथ दे रमाबाई ने कहा कि उनके पती के उपर कोई आरोप नहीं है गौरतलब है कि दम्हों हत्याकांड में रमाबाई के पती फरार बताए जा रहे थे लेकिन जिनके उपर 25,000 का इनाम भी घोशिकता लेकिन कल विधान साभा में इतनी सुरक्षा के बीच रमाबाई के पती ना सिर्फ विधान साभा में मौजूद रहे बलकि उन्होंने मंत्री और विधायकों से भी बात की और मुलाकात भी की इस जब मामला बढ़ा तो सरकार की तरफ से जवाब आया कि रमाबाई के पती गोविंसिंग पर एफायर नहीं है रमाबाई ने कहा कि सरकार उनकी है मगर उनको ही इनसाफ नहीं दिया जा रहा है उनके 28 लोगों पर जबरदस्ती केस लगाए गया है रमाबाई ने नार्को टेस्टर सीविया जांच की मांग की है ग्रह मंत्री से जब रमाबाई के पती पर सवाल किया गया तो वो गोल मुल जवाब देते नजर आए हम सच्चा उनसे हमें उम्मीद है भाई उनको जूटे लोगों ने जूटी था लिए उनके सामने परोसी है जूटा उनको बताए उस समय भो भी भर मितते जब उनने भी सच्चा ही के पता लगाया कि बास्तों मित्ते लोग नहीं करने लिए किसको नहीं मिल रहा सचन्याय के परती आप में किसको नहीं मिल रहा है पहले आप लोग अगर बास्तों में भारत को चोटर स्थांप मानू जाते थोड़ी आप भी तो खोज करो जनते ही हो मूर्ख बस कांग्रेस महासची प्रियंका गांधी बाढ़रा को सोंद्भद्र जाने से उत्तर प्रदेश सरकाने रोका था और उन्हें के हिरासत में ले लिया गया था इसके विरोध में विधान सभा में कांग्रेस कार्टाओं ने काली पट्री बांद कर विरोध दर्ज कराया विधान सभा सुरू होने से पहले ही सत्ता पच्छ के हंगामे के बाद सभा कुछ देर के लिए इस्थगित कर दे गई खेल एवं भर में प्रदेशन कर विरोध जताया है मद्देश में कांग्रेस कारेकरताओं ने काली पट्टी बांद कर विरोध प्रदेशन किया और योगी सरकार के खिलाफ नारे वाजी की खेल अवं युवा कल्यान मंत्री जीतू पतवारी ने केंदर और भाजपा को निशाने पर करते हुए कहा कि मोधी सरकार ताना शाही पर उतर आई है प्रेंका पीडिक परिवारों के आसू पोशने और उनका हाल चाल जानने जा रही थी लेकिन उनको हिरासत में लेकर वहां जाने से रोग दिया गया कॉंग्रेस इसका विरोध करती है विरोध और हंगामे के बाद विधान सभा की कारवाही को कुछ समय के लिए स्थगित कर दिया गया कॉंग्रेस विधायक और मंत्रियों ने विधान सभा के बाहर गांधी प्रतिमा के सामने प्रदर्शन कर जम्यर नारिबाजी की पूरा देश ने दिया उसका सरोकार ये लिखना कि तानाशाही के प्रथम सीड़ी वो चड़ गया एक देश की परिवार की नेता जिसने देश के लिए बलिदान दिये वो अपने आसू पोचने परिवार के आसू जारी तो रात भर से प्रियंका जी को डिटेक्ट करके रखा पिन ईजल गिनरोटे बिरोथ करता मुष्ट भाइं आसमान को निहारता किसान बादलों के च्छाने का इंतजार कर रहा है बारिष नहोंने से किसान के सर पर संक्ट के बादल जरूर चागए है नर्सिंगपूर में बारिस नहीं हो रही, किसान डरा हुआ है, खासकर धान के किसानों के लिए यह समय किसी मुसीबत से कम नहीं है, जहां उनकी रोपी गई फसल अब सूखने लगी है, मजदूरी निकालना भी अब उनके लिए दूर की कौड़ी साबित होने लगा है नर्सिंगपूर को मद्रदेश का धान का कटोरा कहा जाता है, एशिया की सबसे उपजाओ भूमी का तंगा रखने वाले नर्सिंगपूर के किसान मौसम की बेरुखी के चलते एक बार फिर गहरे संकट से जूज रहे हैं पिछले दस से बारा दिनों से मौसम ने ऐसी करवट बदली है कि अनधाता के अर्मानों पर पानी फिर गया है साथ ही पहले रोपे के धान भी अब पानी की कमी के चलते खेत में ही सूख कर डम तोड रहे हैं अर्थिक तंगी से जूज रहे इन धान किसानों की दूसरी मुसीवत ये भी है कि धान की रुपाई के लिए भारी संख्या में मौसदूर लाने पड़ते हैं और अब बारिश ना होने के चलते और मजदूरों की मजदूरी देने के लिए मजबूरन धान रोपने का रिस्क भी लेना पड़ रहा है लेकिन अगर एक दो दिल में बारिश नहीं हुई तो पूरी की पूरी फसल बरवाद होने का किसानों को डर सताने लगा है मौसम की इस मार के आगे खुद जिले का कृशी विभाग अपने आप को बेबस और लाचार महसूस कर रहा है और वह भी मानसून के वापिस आने की रहत तक रहा है विभाग भी कारिश शाला आई जित कर अब एक तरहा की खेती से बचने की किसानों को सलहा देती नजर आ रही है ताकि कृशी आधारत वेकल पिद्वेवसाई को किसान अपनाए और होने वाले घाटे को कम किया जा सके इस साल बारिस का कम है पूरे मद्रदेश में बारिस कमी हो रही है मौसम विभाग का अकलन है कि आगे अगले सपता से बारिस अच्छी होगी हम लोग उमीद करते हैं कि अच्छी बारिस होगी और किसानों को जो बारिस का खामियाजा है वो आगे चल करके अच्छी बारिस होगी तो उनको रहत मिलेगी यह जरूर समस्या है कि इस तरह से इसी के तारतम में ही तो यह पूरा वर्क साप हुआ था कि अगर आप एक जो बरसा आस्रीतिया कुछ तरह तरह की खेती करोगे तो आपका रिस्ट चमता बढ़ेगा आप ज्यादा अंधनी करने की स्थिति में रहोगे अगर इस तरह से एक सिंगिल क्राप ले रहो है हो और वो फ्रकित के भरोसे है निस्चित रूप से लोगों को दो चार होता रहता है और यही बज़य है कि अब लोग पुराने पुस्तैनी खेती के वेवसाय से पलायन कर रोजगार की तलास में भटकने को मजबूर हैं खेर फिलाल वक्त को चला है चोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद फिर हाजिर होंगे आप देखते रहें दखल नीज आप देख रहें हैं दखल नीजुट संट्विति सांस्क्रीट एक ताने बाने तक, चंबल के पीड़ों से नकसल्वाधियों के गाड़ नुची जोप्डि भी महलों ्योोथै फख पकदंडियों से लक्ते गाउं से शेहरों तक, व।यापार से लक्ता, राज़जीती से ब्थीटीती तक, पहन नीजुट आप के हाट है आप देख रहे हैं तखल लिओ नहीं किया है आए दिन किसानों को नोटिस भेजे जा रहे हैं और उनके साथ अबद्रता भी की जा रही है सरकार की किसान रिण माफी योजना पर नेता प्रतिपक्ष ने सवालिया ने शान लगाया और कहा कि किसानों का रिण माफ नहीं किया गया है राहुल गांधी ने कहा था अगर तीन महीने के अंदर रिण माफ नहीं होगा तो वो मुखमंतरी बदल देंगे सीम बदलना तो दूर वो खुद ही पत छोड़ कर चले गए साथ महां हो चुके है सरकार बने किसान परिशान हो रही है बैंक्त के द्वारा किसानों को वसूली के नोटिस दे कर उनके सामान की कुरकी किये जाने के बात कही जा रही है रिण वसूलने के लिए किसानों से अबदरता की जा रही है भारगव ने कहा कि पिछले 6 महिने में 71 किसानों ने आत्म हत्या की है जिससे सरकार की नाकामी साफ नजर आ रही है गोपल भारगव ने सरकार से मांग की है कि जल से जल किसानों के रण माफ किये जाएं पर इसकार रहे हैं और इसकारंड ने भाई गरस्त हो के और कर्ज में दबके उन सभी 71 किसानों ने अपनी हाथ में हत्या की है इस बात को शासन्य भी स्विकार किया आधिवासियों के हित की बात करने वाली कमल ना सरकार पर अधिकारियों की लापरवाई और मनमानी भारी ज्यादा हो गए हैं लेकिन अधिकतर छात्रवास पर ताला पड़ा हुआ है और छात्र भटक रहे हैं आदिम जाती कल्यान मंत्री ओमकार सिंग मरकाम ने छात्रवास शुरू ना होने को लेकर जाच कराने की बात कही है एक तरफ कमलनास सरकार निकम में और कार में लापरवा करने वाले अधिकारियों पर कारवाई की बात कर रही है वहीं दूसरी तरफ नर्सिंग पूर्ट जिले के आदिम जाती कल्यान विभाग के अधिकारी बिना डरे कमलनास सरकार के आदोशियों की धज्यां उड़ा रहे हैं प्रदेश में नया स्ट्र शुरू हुए रहने का को इंतिजाब है अधिकतर चातरवासों में पंदरा दिन बाद भी ताला लटका हुआ है अधिकारियों की लापरवाही से बच्चों की पढ़ाई तो बरबाद हो ही रही है साथ ही साथ उनके भविशे के साथ खिलवार किया जा रहा है जिले के अधिकतर चातरवा कुछ नहीं कर सकता मैंने तो बच्चों को भी बुलवा चुका हूं फोन भी कर चुका हूं अच्छे बच्चों को आज कल की बूला आज कल में बच्चे ला जाएंगे मेरे विवस्ता संचालन के लिए चालू है सभी विवस्ता कर चुका हूं तो मैंने तो मेरी विवस्ता कर लिए बच्चों को फोन कर दिया है बच्चे बूल रहे थे आने कि आज की बूला तो आज तू नहीं आए बच्चे अब देखो अब जी तुम्हें कुछ नहीं बता सकता मेरी बिवस्ता तो संचाले थे मैं तो सब बेवस्ता हैं बनाए रखे हूं बच्चे जाएंगे मिरमेस चालू हो जाएगा जब इस बारे में जिला संयोजा कादिम जाती नर्सिंग पूर से बात की गई तो उन्होंने भी गोल मल जवाब देते हुए अपना पला जाड लिया रेखा पंचाल ने जूट बोलते हुए कहा कि चात्रवास चालू है और अच्छे से संचालित किया जा रहा है अब पंचाल जी को कौन बताए कि ताला पड़े चात्रवासों को अच्छे से संचालित करना नहीं कहा जाता नर्सिंग पूल कलेक्टर ने खबर को संग्यान में लेते हुए कहा कि छातरावासों में ताले लगे होने की सूशना पहले भी मिली है अगर अधिकारियों द्वारा लापरवाही बढ़ती जाती है तो सम्मंदित अधिकारियों पर कारवाई की जाएगी यह मुझे आपने जानकरी पहले भी दी थी दो दिन पहले मुझे जानकरी मिली थी मैंने इसमें जुजला सही हो जाके हैं अधिकार लाप के उनको कहा है कि इसको चेक कराएं और जहां कहीं भी उस्तर चालू नहीं है उनको कराएं चिशली, बोहानी और गाड़ावारा तीन कि शेकायत मुझे प्राप्ट हुई थी, उन्होंने मुझे जानकरी थी एक गाड़ावारा को उन्होंगे चालू कर दिया है, हलागि कल आपने मुझे फिर ख़ब किया तक साब गाड़ावारा का भी चालू नहीं हुआ है, मैंने उनको रीच चेक करने के लिए कहा है, और एक और दो दिन के अंदर ये चालू नहीं होते हैं तो हम निश्चे तोर से संब्दितों को गुदिकार होई है। ऐसे ही दबा दिया जाएगा ये तो समय ही बताएगा फिलहाल बच्चों का भविश खत्रे में नजर आता है। को पता है पर अब हम उसमें निर्देश दिये हुए मैं तो चार जनवरी को निर्देश दिया था लगातार इसमें अफ्ग्रेट और सभी व्यवस्ताओं को सुद्रण करने के लिए कारोबार हमेशा फलता फूलता है है ये अलग बात है कि जो सत्ता में होता है वो मलाय मारता है. अभी हाल ही में पूर्व विधायक नेता आर्ऩी प्रजापति ने कॉंग्रेस विधायक सही कई कॉंग्रेसी नेताओं पर रेट के अवए दुध खननन का आरोप लगाया है। वहीं सत्ता पच्च के विधायक का कहना है कि पूर्व विधायक सिर्फ उनकी छबी खराब करने के लिए ऐसे आरूप लगा रहे हैं चतरपूर जिले के छदला से पूर्व विधायक अड़ी प्रजापती ने कॉंग्रेस विधायक पर रेत का वैद उत्खनन करने का आरोप लगाया है उनका आरोप है कि बरुवा खेत खदान पर विकल गए थे, वहां रेत खदान पर चदरपुर कॉंग्रेस विधायक आलोग चदरवेदी की समर्थक और कॉंग्रेस के कारिकारी अद्धेश गुलाव यादव और कॉंग्रेस ने तराजकुमार पटेल एलेंटी मशीनों से चक भी खराब हो चुकी है, आर्डी प्रजापती ने आरोप लगाया कि सब्ता के दवाव से इस खदान पर प्रशाशन कोई कारवाही नहीं करता है, रेत क्या वेद कारोबार को रोहने के लिए धरना प्रदशन की उन्होंने धंकी भी धी, वहीं पूर्व विधायक ने इन आ बरुवा में मैं डारिट गया, तो बरुवा में साथ एलेंटी चर गही थी, और वहां कांगरेश के कारकारी अधिच गुलावियादो और राजकुमार पटेल थे, जब उनसे पूछा गया, कि भाई ये काम क्यों करवा रहे हो, तो उन्हें ने इस पश्ट कहा, कि भाई हम मैं कांगरेश का हूँ, ये क्या है, अब ये दंदा इतना चर रहा है, और पंदरा साल से कांगरेश भूकी है, तो बरुवा में बचाने वाला दूसरा हो वही होता है, और इस बात को सच कर दिखाया है जगदलपुल मेडिकल कॉलेज के डॉक्टरों ने, दो जंगल में र आदिवासी बच्चियों की जान बचाई, जिनके बचने की उम्मी छोड़ी जा चुकी थी, सरकारी मेडिकल कॉलेज के वेवस्थाओं की खबरे आए दिन अख़वारों और चैनलों के सुर्ख्यां बनी रहती हैं, मगर इस बार जगदलपुल मेडिकल कॉलेज की और डॉ डॉक्टर और उनकी टीम ने दिया है गंभीर ब्रेन मलेरिया, सिपीडित आदिवासी बच्ची डिमरापाल मेडिकल कॉलेज के बच्चावार्ड में भरती की गई थी, हिमानी दस वर्ष पिता चुन्नी लाल पांडे जो गंभीर क्रिटिकल बेहोशी डीप कॉमा शौक की हालत में थी, पीपी एकदम कम हो चुका था, बेर्गी के चटके लाल पेशावा तेज बुखार से पीड थी, बच्ची को सेरिवरल मेलेरिया था, वहीं दूसरी बच्ची मरकम भी में दस वर्ष पिता कोसा को पूरे शरीर्स में अत्यधिक सूजन के कारण भरती किया गया नकली सिंथेटिक दूद का काला कारोबार तेजी से चल रहा है, स्टीएफ ने च्छापा मार कारवाई करते हुए एक बड़े रैकेट का खुलासा किया, भिंड बुरैना की ऐसी तीन फैक्टरियां पर च्छापा मारा गया, जहां नकली दूद तयार किया जा रहा था, बताया जा रहा है कि दूद फैक्टरि से पौन सो लिटर के बतिस टैंकर चप्त किये गए हैं, साथ ही तीस लोगों को पूछ ताच के लिए हिरासत में भी ले लिया गया है, टीम के मताबिक और भी बड़े गिरों के खुलासे होने की उम्मीद बताई गई है, स्टीएफ टीम ने नकली दूद के कारोबारियों पर शिकंजा कसलिया है, बी टीम के मताबिक फैक्टरी से 500 लीटर के 32 टैंक करता था, 1000 किलो सिंथेटिक मावा मिला है, फैक्टरी के संचालक देवेंदर गुर्जर, जैवीर गुर्जर, राम नरेश गुर्जर और दिनेश शर्मा नाम के वेक्ती द्वारा संचालित की जा रही थी, टीम ने तीस से ज कारवाई की गई है, और कुल मिलाकर के 5 टेकानों पर जब कारवाई की गई, 20 टैंकर जो नकली इस तरह के सिंथेटिक मिल को सप्लाई करने वाले वो, और इसके साथ-साथ 11 पिकप विकल्स, इनको मौके से पकड़ा है, 57 लोगों को पुलिक्स कस्टेडी में लेकर के पूरी सूचना के बाद एक बड़े लेवल पर करवाई की गई है, एक पिता रच्छक से भच्छक बन गया, और अपनी ही डेर साल की अबोध बच्ची को शराब के नशे में जमीन पर पठक पठक कर मार डाला, और अपनी इस कर्थू को चिपाने के लिए बच्ची के शब को नाले में फेक दिया, पिता के इस घरित कर्थ का खुलासा उसी की पांस साल की बेटी ने किया, जवलपूर मारो ताल खाना अंतरगत दीन दयाल चौक में एक हैवान बाप ने अपनी ही डेर साल की बच्ची को मौत के खाट उतार दिया, मिली जानकारी के निसार अजय अ अपनी तीन बच्ची और पत्नी किरण के साथ दीन दयाल चौक सित्फुट पाथ पर रहता था, अजय नशे का आदी होने के कारण आए दिन अपनी बीवी से छगड़ा करता था, वहीं किरण को चौथी डिलिवरी के चलते तीन दिन पूर ही अस्पतार में भरती किया गया रात में अजय ने जमकर शरापी और घर आया, घर में अजय की पांस साल की बेटी और देड़ साल की मासूम बच्ची अके लिए थी, अचानक से अजय ने अपने देड़ साल की मासूम बच्ची को उठा कर जमीन में पटकना शू कर दिया, जिससे मौके पर ही मासूम की मौ नशे में चूर हैवान बाप ने अपने इस घिनोने करत को छुपाने के लिए बच्ची की लाश को घर के सामने बने नाले में फेक दिया। सुभा जब अजे की साली घर आई तो पांस साल की बच्ची ने अपनी मौसी गीता को सारी बाते बताई। वही गीता ने तत्काल ठाने पहुँचकर अपने जीजा अजे के हेवानियत के बारे में बताया। मौकर पर पहुची पुलिस ने नाले से बच्ची के शब को बरामद कर आरूपी अजे को घर अफ्तार कर लिया। चार साल की बच्ची लगातार बोल रही है कि मेरे पिता ने रात में ऐसा क्रित किया है बच्ची को उसकी बहन को पटक के मारा है और उसके बाद नाली में जाके नाली में फिक दिया है तो यह यह उस बच्ची की बहादुरी है और यही हमारे समाज का वो ताकत है संबल है अपनी बेटी को मार रहा है और एक बहन जो है वह अपनी बहन के कातिल के विरुद्धिति मुखर होकर सामने आ रही है और बता रही है पहले वह प्लिस खाकी का मतलब वह समझ रही है इलगिन होस्पिटाल में उसकी माँ हस्पेटलाइज है और वहां जा रही है तो सबसे पहले एक खाकी धारी को जो वहां का चौकीदार है सिकूर्टी गार्ड है उसको बजाके बता रही है कि हमारे पेता ने क्या किया बच्चा चौरी के शक में भीर ने शर्मसार हुई एक मांसिक विशित यूवक को इसलिए ग्रामीडों ने पीट-पीट कर मार डाला क्योंकि उन्हें इस पर बच्चा चुराने का शक था म्रतक जो मांसिक विशित यूवक है वो आजमगर उत्तपदेश का रहने वाला है अब उसके म्रत शरीर को भी पुलिस औ कोई पहुचाने की सुद नहीं ले रहा बच्चा चौरी की घड़नाओं के बाद लोगों में डर फैल गया है ऐसे में कुछ आसामाजिक तत्व द्वारा अफवाहें फैला दी जाती हैं जिससे लोग परिशान होते हैं और पुलिस सही ढंग से काम नहीं कर पाती इस समस्य के निराकरण के लिए अडिशनल एस पी दिनेश कौशल ने सुरच्छ समीति की बैठक में लोगों को अफवाहों पर रोक लगाने को लेकर समझाइज दी आसामाजिक तत्वों द्वारा बच्चा चौरी की अफवाह फैला कर लोगों को परिशान किया जा रहा है लोग की अफवाहों पर रोक लगाने के लिए बैरगण और खजूरी थाना च्छेतर में सुरक्षा समीति की बैठक रखी इस बैठक में बच्चा चौरी के अफवाहों को लेकर समझाइश दी गई साथ ही शूशल मीडिया पर अफवाहें फैलाने वाले और मॉव लिंचिंग की खटनाओं पर अंकुष लगाने को लेकर बात कही इस बैठक में स्टी ओपी दीपक नायक सहित खजूरी सड़क बैरगण परवलिया थाने के प्रभारी शामिल थे इस बुलेटन में फिलाल इतना ही आप देखते रहिए दखल न्यूस दखल आपकी हकमी कर दो